डेट आज 2 मार्च 2022। ये सब टॉपिक डिस्कस करेंगे इस क्लास में। फर्स्ट टॉपिक है Sanjeev Sanyal, ये प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है ये टॉपिक। ये इमेज में देख सकते हो आप, ये हैं Sanjeev Sanyal जी। अभी रिसेंटली न्यूज में इसलिए हैं क्योंकि इनको प्राइम मिनिस्टर की जो इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल होती है उसमें फुल टाइम मेंबर की तरह अपॉइंट किया गया है, नियुक्त किया गया है। कौन करता है इनकी नियुक्ति इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल में मेंबर या इसके chairman? Cabinet committee on appointment होती है जिसको खुद चेयर करते हैं प्राइम मिनिस्टर, यानी कि कैबिनेट कमेटी ऑन अपॉइंटमेंट, नियुक्ति के लिए कैबिनेट मिनिस्टर की कमेटी होती है जिसको खुद चेयरमैन यानी कि खुद उसके चेयरमैन होते हैं प्रधानमंत्री जी। इस कमेटी ने अपॉइंट किया है इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल में, और इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल का काम होता है प्राइम मिनिस्टर को आर्थिक मुद्दों पे, इकोनॉमिक जितने भी मैटर्स हैं उन पे सलाह देना। पहले ये Sanjeev Sanyal जी पाँच साल तक प्रिंसिपल इकोनॉमिक एडवाइजर थे मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के लिए, हमारे वित्त मंत्री के लिए पाँच साल तक ये प्रिंसिपल इकोनॉमिक एडवाइजर रहे और अब इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल में इनको अपॉइंट कर दिया गया। इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल के बारे में थोड़ा और डिटेल से जानेंगे, पहले इनके बारे में जानते हैं, Sanjeev Sanyal जी के बारे में। इन्होंने अहम भूमिका निभाई थी जो इकोनॉमिक सर्वे पब्लिश हुआ था 2021-22 का, उसको प्रिपेयर करने में और पब्लिश करने में इन्होंने बहुत अच्छा रोल निभाया था। और देखो इनका ये भी रोल है, पहले इकोनॉमिक सर्वे दो वॉल्यूम में आया करता था, जैसे इकोनॉमिक सर्वे की एक बुक हो गई, दूसरी बुक ये हो गई, दो बुक में आया करता था। इस फॉर्मेट को चेंज करके इन्होंने सिंगल वॉल्यूम में पब्लिश करवाया इकोनॉमिक सर्वे। अब सिंगल वॉल्यूम फॉर्मेट में आता है, एक अलग से सेपरेट वॉल्यूम आती है इकोनॉमिक सर्वे की जिसमें सारा स्टैटिस्टिकल डेटा रहता है, वरना इकोनॉमिक सर्वे एक सिंगल वॉल्यूम में आता है। एक सेपरेट जो अलग से बुक रहती है वो उसमें सिर्फ स्टैटिस्टिकल टेबल रहती है, जैसे ग्राफ वगैरह, ग्राफ वगैरह रहते हैं। आपने इकोनॉमिक सर्वे देखा होगा तो उसमें देखे होंगे कुछ इस तरह के ग्राफ बने होते हैं कि कितनी इकोनॉमिक में मतलब कितना बजट रहा पिछले साल, कितना एक्सपेंडिचर, किस डिपार्टमेंट ने कितना एक्सपेंडिचर किया, किस में कितना खर्चा हुआ, कहाँ से कितना पैसा हुआ, इस तरह के कुछ ग्राफ होते हैं। उसके लिए सेपरेट अलग से टेबल होती है, सेपरेट वॉल्यूम होती है उसके लिए। जो इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल है जो प्राइम मिनिस्टर को सलाह देती है, ये नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, यानी कि संविधान में इसके लिए कुछ नहीं दिया हुआ, असंवैधानिक ये संस्था है, नॉन परमानेंट है, ये परमानेंट भी नहीं है, अस्थायी संस्था है और इंडिपेंडेंट बॉडी है, ये बिल्कुल आज़ाद है, ये बिल्कुल स्वतंत्र बॉडी है, संस्था है। इसको बनाया जाता है ताकि इकोनॉमिक या इकोनॉमी से रिलेटेड जितने भी इश्यूज हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के, उनके लिए ये एडवाइस दे, स्पेशली प्राइम मिनिस्टर को, प्राइम मिनिस्टर को एडवाइस देती है ये। अभी जो इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल है इसके चेयरमैन है डॉक्टर बिबेक देबरॉय, ये इसके चेयरमैन हैं। नेक्स्ट टॉपिक है Antonov A N two two five और Mriya. देखो ये Mriya नाम का या Antonov A N two two five, ये एक एयरक्राफ्ट है, ये मान लो प्लेन है, प्लेन। और किस लिए काम करता है ये प्लेन? ये कार्गो ले जाने के लिए। कार्गो का मतलब है सामान, सामान कुछ भी सामान हो सकता है। स्पेशली ये मिलिट्री का सामान ले जाने के लिए काम करता है। गोला बारूद, बंदूक वगैरह ये जो होती हैं, राइफल वगैरह, उनको ले जाने के लिए काम करता है। वर्ल्ड का सबसे लार्जेस्ट कार्गो एयरक्राफ्ट है ये। अभी न्यूज में इसलिए है क्योंकि ये रशियन ट्रुप्स में डिस्ट्रॉय कर दिया। जो रसिया के सैनिक हैं उन्होंने इसको नष्ट कर दिया जब उन्होंने यूक्रेन की राजधानी कीव पे अटैक किया, कीव का एयरपोर्ट पे। ये देखो रसिया और ये है यूक्रेन की कैपिटल है कीव। रसिया ने हमला कर रखा है यूक्रेन पे, इन दोनों का वार चल रहा है, आप सबको पता ही है। इसकी राजधानी कीव है, वहाँ पे एयरपोर्ट है, वहाँ पे हमला किया। ये हवाई जहाज भी डिस्ट्रॉय हो गया। ये है हवाई जहाज जो सामान लेके जाता है। 84 मीटर लंबा है ये और ये 250 टन तक कार्गो लेके जा सकता है 850 किलोमीटर पर आवर की स्पीड पे। नेक्स्ट टॉपिक है इंटरनेशनल मानसून प्रोजेक्ट ऑफिस। देखो ऊपर वाला टॉपिक भी सिर्फ प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट था और ये वाला भी इंटरनेशनल मानसून प्रोजेक्ट ऑफिस, ये प्रीलिम्स के लिए भी है और आप जीएस पेपर थ्री के लिए भी या वन के लिए, सॉरी वन के लिए भी यूज कर सकते हो और थ्री के लिए, दोनों में यूज हो सकता है ये। मानसून से रिलेटेड कोई क्वेश्चन आए तो। अभी न्यूज में इसलिए union ministry of science and technology है, उसने ये लॉन्च किया है इंटरनेशनल मानसून प्रोजेक्ट ऑफिस। एक ऑफिस है भाई साहब, इसमें क्या होगा, Indian institute of tropical meteorology है, ये इसी के साथ कोऑपरेट करेगा जो पुणे में बना हुआ है ना, ये Indian institute of tropical meteorology. Meteorology जहाँ पे वर्ड आ जाए समझ लो मौसम की बात हो रही है, ये वेदर की फोरकास्टिंग के बारे में और कैसे साइंस डेवलप की जा सके इस तरह की रिसर्च करता रहता है ये पुणे में institute. Ministry of earth science के अंदर काम करता है ये इंस्टीट्यूशन। और ये जो I am P O नया ऑफिस खोला गया है, ये पुणे के इस इंस्टीट्यूट के साथ मिलकर अगले पाँच साल तक के लिए शुरू किया गया है स्टार्टिंग में। अगर ये अच्छा काम करेगा तो आगे इसे बढ़ा देंगे। जो भी मान लो इंटरनेशनल मानसून रिसर्च करेगा ये मानसून के बारे में, मानसून तो जानते हो ना आप, मानसून मतलब seasonal wind, seasonal wind, seasonal wind का मतलब विंड मतलब हवा, सीजनल विंड का मतलब सीजनल एक सीजन में एक तरफ चलती है तो दूसरे सीजन में दूसरी तरफ चलती है। जैसे साउथ वेस्ट मानसून विंड है, साउथ वेस्ट मानसून, जब हमारे यहाँ पे गर्मी आती है तो इधर से विंड आती है, जब सर्दी आती है तो इधर से आती है, उसे नॉर्थ ईस्ट मानसून कहते हैं और इसे साउथ वेस्ट मानसून कहते हैं। क्योंकि विंड की डायरेक्शन तो किससे डिफाइन होती है, दिशा पे, जिस दिशा से वो ओरिजिनेट होती है, जिस दिशा से वो चलती है। तो ये इस दिशा से आ रही है और ये दिशा कौन सी है, ये देखो नॉर्थ, ये देखो भाई साहब नॉर्थ, ये साउथ, ये ईस्ट और ये वेस्ट। तो ये डायरेक्शन कौन सी है, साउथ वेस्ट होगी ना, ये साउथ वेस्ट। और यहाँ से जब आ रही होती है तो कौन सी हो जाएगी, नॉर्थ ईस्ट। क्यों, इधर नॉर्थ है इधर ईस्ट है, समझ रहे हो ना। अब अगले टॉपिक पे चलते हैं, यही था इसके बारे में, मैं मिटा लूँ यार इसे, आगे भी इसमें आपका काम पड़ेगा।
नेक्स्ट टॉपिक है अपना Operation Ganga. इसमें तो, इसमें सिर्फ इतना याद रखना है, ये मिशन है जो इंडियन गवर्नमेंट ने चलाया है, इसमें हमारी एयरफोर्स ने भी पार्टिसिपेट किया है। ये मिशन ये है, जो भी यूक्रेन में हमारे भारत के नागरिक फंसे हुए हैं, उन भारत के नागरिक को वापस हमारे इंडिया में लेके आना है, बस इतना ही है इसमें। अब तक देखो ये ट्वेंटी थाउजेंड अराउंड इंडियंस है जो यहाँ पे हैं, स्टूडेंट जो फंसे हुए यूक्रेन में, कुछ को ला चुका और जो बचे हुए हैं उनको लेके आएगा ही। नेक्स्ट टॉपिक है Avalokiteshvara Padmapani. ये देखो बुद्धिज्म से रिलेटेड है और ये एक बोधिसत्वा है, बोधिसत्वा की इमेज है ये वाली। ये खो गई थी, चुरा ली गई थी ये इमेज, अब वापस इंडिया में आई है ये। ये जो इमेज है, आइडल है, मूर्ति है, अब ये Avalokiteshvara Padmapani. ये देखो आपने इलेवेंथ क्लास की आर्ट एंड कल्चर की एनसीईआरटी है, उसमें भी आपने पढ़ा होगा ये मूर्ति के बारे में। ये बिहार के एक टेंपल में थी, देवस्थान कुंडलपुर, इसमें, इसमें ये थी, यहाँ से मिस हो गई थी ये टू डिकेड एगो, मतलब 20 साल पहले, एक डिकेड में 20 साल, 10 साल होता है, तो दो डिकेड में यानी कि 20 साल पहले मिस हो गई थी। और अब ये इंडियन कंसुलेट को मिलन में हैंडेड कर दिया, यानी कि दे दी गई है। अब हमारे इंडिया में वापस आएगी ये। ट्वेल्थ सेंचुरी का स्टैचू बना हुआ है, एट्थ से ट्वेल्थ सेंचुरी के बीच का स्टैचू लगभग। ये किया गया था स्मगल, यहाँ से चोरी करके भेज दिया गया था दूसरे देश में, अभी वहाँ से हमारे यहाँ पे वापस आएगी। देखो कहाँ से कहाँ वापस आएगी ये ज़रूरी नहीं है हमारे लिए, हमारे लिए जानना जरूरी है Avalokiteshvara Padmapani क्या है और ये Avalokiteshvara का मतलब क्या होता है। इसका मतलब होता है जो सब कुछ जानता हो, one who can see all, यानी कि वो सब कुछ देखने की उसके पास पावर हो, इनविजिबल पावर जैसी टाइप। यानी कि ये रिप्रेजेंट करते हैं कंपेशन और मर्सी को, यानी कि बहुत ही दयालु होते हैं अब Avalokiteshvara का मतलब। ये पॉपुलर बोधिसत्वा हैं। बोधिसत्वा का मतलब होता है एक ऐसे भाई साहब पुजारी हैं, मोंक हैं, ये समझ लो मोंक मतलब पुजारी, बुद्धिज्म धर्म में मोंक हैं। जैसे मान लो किसी भी धर्म में पुजारी होते हैं, जैसे हिंदू में पुजारी होते हैं मंदिर में, या मौलवी होते हैं मुस्लिम धर्म में, या सिख धर्म में होते हैं भाई साहब जो गुरुद्वारे में हुए पृष्ठ रहते हैं वो, या गॉड मतलब एक तरह से ईसाई धर्म में आपके जो पृष्ठ रहते हैं चर्च में, समझ गए होंगे आप, पुजारी समझ लो आप। इसी तरह से ये बुद्धिज्म धर्म में बोधिसत्व ये समझ लो पुजारी एक तरह से पृष्ठ हैं, लेकिन ये इनके पास ऐसी कैपेबिलिटी है कि इनके पास सब कुछ ज्ञान इन्होंने प्राप्त कर लिया है। ये क्या है, सिर्फ अब ये निर्वाण पाने के बिल्कुल करीब हैं। निर्वाण, निर्वाण मतलब जब इनकी मृत्यु हो जाएगी और ये सब कुछ मोक्ष पालेंगे, इस दुनिया से मोक्ष पालेंगे, मुक्ति पालेंगे। सिर्फ नज़दीक है बिल्कुल निर्वाण पाने के, लेकिन अपने निर्वाण को ये रोक रहे हैं। क्यों रोक रहे हैं? क्योंकि ये कुछ और लोगों की सहायता करना चाहते हैं, अपना ज्ञान बांटना चाहते हैं ताकि और लोगों को भी निर्वाण मिल सके। तो ये है बोधिसत्वा। और ये अवलिकोत, ये Avalokiteshvara का मतलब हमने जान लिया, जो सब कुछ जानता है, कंपेशन है, मर्सी है, दयालु है, और ये बोधिसत्वा ही है, मोस्ट पॉपुलर बोधिसत्वा है ये बुद्धिज्म में। और ये आइडल है इनका वेलफेयर करने का, समाज की भलाई करने का और दूसरे लोगों की सहायता करने का, ताकि उन्हें ट्रांसफॉर्म किया जा सके। इसलिए अपने निर्वाण को पोस्टपोन करते रहते हैं, डिले करते रहते हैं, ताकि मैं और समाज में ज्ञान दे के जाऊं। नेक्स्ट टॉपिक है, टॉपिक है Madhabi Puri Buch. ये महिला हैं भाई साहब, Madhabi Puri Buch. पहली बार ऐसा हुआ है हमारी हिस्ट्री में कि सेबी की कोई महिला चेयरमैन बनाई गई हो। ये Madhabi Puri Buch हैं जो, ये नेक्स्ट चेयरपर्सन होंगी, अध्यक्ष होंगी सेबी की। और सेबी आप जानते हो क्या है, Securities and Exchange Board of India. ये 1992 में पार्लियामेंट ने एक एक्ट पास किया था, उसके द्वारा इसको स्टैट्यूटरी बॉडी बना दिया था सेबी को। ये हमारे जो स्टॉक एक्सचेंज मार्केट होती है हमारे इंडिया में, जैसे बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज है, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज है एनएसई, इसको रेगुलेट करती है, रूल्स रेगुलेशन बनाती है, यानी कि जहाँ पे बॉन्ड, सिक्योरिटी, शेयर वगैरह बेचे खरीदे जाते हैं, इस तरह की रूल्स रेगुलेशन सेबी बनाती है। और इसी के अध्यक्ष Madhabi Puri Buch को अपॉइंट किया जाएगा नेक्स्ट चेयरमैन, गवर्नमेंट ने ये अनाउंस कर दिया है। नेक्स्ट टॉपिक है, और देखो पहली बार कोई वुमन बन रही है इसकी सेबी की चेयरमैन, इसलिए न्यूज में है। नेक्स्ट टॉपिक है नेशनल साइंस डे, प्रीलिम्स और जीएस पेपर थ्री के लिए इंपॉर्टेंट है। और देखो ये वाला मधावी वाला ये बस प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। ये जो नेशनल साइंस डे हर साल 28 फरवरी को सेलिब्रेट किया जाता है। क्यों सेलिब्रेट किया जाता है? सीवी रमन जी के उपलक्ष्य में, क्योंकि सीवी रमन जी ने रमन इफेक्ट की डिस्कवरी की थी, इसी के उपलक्ष्य में सेलिब्रेट किया जाता है नेशनल साइंस डे, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस, हर साल 28 फरवरी को। और सीवी रमन कौन थे? ये थे भाई साहब सीवी रमन, इन्होंने रमन इफेक्ट को डिस्कवर किया था, मतलब खोज की थी इन्होंने। फर्स्ट नेशनल साइंस डे जो सेलिब्रेट किया गया था वो 28 फरवरी 1987 को सेलिब्रेट किया गया था। उसके बाद से हर साल 28 फरवरी को मनाया जाता है, सेलिब्रेट किया जाता है। इस साल की जो थीम है वो है integrated approach in science and technology for sustainable future. Raman effect का क्या मतलब होता है? देखो डिटेल में लेक्चर आपको देखना तो साइंस एंड टेक की प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा लेक्चर, जरूर देखना अगर आपने नहीं देखा तो डिटेल में। मैं सिर्फ ब्रीफली बता देता हूं आपको। रमन इफेक्ट होता है जब भी कोई लाइट जा रही होती है, जैसे आपके रूम में एक बल्ब होगा, लाइट लगी होगी, ट्यूबलाइट, उसकी तरफ देखो आप, आपको किरणें दिखाई देंगी लाइट की आती हुई। तो लाइट ऐसे ही चलती है और सीधा नहीं चलती लाइट, इस तरह से चलती है वेव फॉर्म में, लहर की फॉर्म में। जैसे अगर आप समुद्र में कोई पत्थर फेंकोगे तो समुद्र के पानी में लहर उठती है ना, इस तरह से ही लाइट चलती है।
अब ये लाइट इस तरह से चलती है, इसकी कुछ वेव लेंथ होती है। वेव लेंथ का मतलब लेंथ मतलब लंबाई और वेव मतलब लहर, लहर की लंबाई, एक लहर की लंबाई यहाँ से चली यहाँ आके ख़त्म हो गई, एक लहर यहाँ आके पूरी हुई, समझ रहे हो। जैसे ये एक्स एक्सिस मान लिया, ये वाई एक्सिस, तो यहाँ से जाके यहाँ पूरी हुई, समझ रहे हो, ये यहाँ से आई और यहाँ पूरी हुई। अलग पेन ले लेता हूँ, ये मान लो भाई साहब ये ग्राफ है और ये लहर है, यहाँ से शुरू हुई और यहाँ आके ख़त्म हो गई, ये ये एक, एक वेव हो गई, एक वेव। अब इस वेव की लेंथ कितनी है कैसे निकालेंगे, अब ये वेव दोबारा भी जाएगी ऐसे आके, अब दो ऊपर ये वाले इसके सिर ले लो या इसके दो पैर ले लो, इनके बीच की दूरी कोई बोलते हैं वेव लेंथ, और ये इनके बीच की दूरी यही होती है यहाँ से लेके यहाँ तक, यानी कि यहाँ से लेके यहाँ तक, ये ए पॉइंट से लेके और ये बी पॉइंट तक, ये दूरी, ये दूरी होती है सेम। ये वेव लेंथ है जो वेव लेंथ जो हर एक किरण की होती है जब भी ये लाइट जारी होती है। तो रमन जी ने क्या बताया, ये लाइट जब जारी होती है ना, अगर इसके बीच में कोई मॉलिक्यूल आ गया, कोई द्रव आ गया, कोई लिक्विड आ गया, कुछ भी आ गया, जब उससे पास करेगी ना तो इसकी वेव लेंथ में कुछ चेंज आ जाता है, बदलाव आ जाता है, चेंज आ जाता है। यही है रमन इफेक्ट। यानी कि जब भी किसी मॉलिक्यूल से इन्वायरमेंट में देखो मॉइस्चर होता है, जब भी लाइट एटमॉस्फेयर से निकल रही होती है तो मान लो मॉइस्चर है, पानी की ड्रॉप है, उससे निकल रही होती है, तो इसकी वेव लेंथ में चेंज आ जाएगा, बदलाव आ जाएगा। यही है रमन इफेक्ट। पूरा डिटेल में आपको जानना तो वो लेक्चर देखना रमन इफेक्ट का। आज के टॉपिक यही थे कुछ, देखो तीन चार टॉपिक इंपॉर्टेंट है मेंस के लिए बहुत ज़्यादा और प्रीलिम्स के लिए भी, वो हम अलग से पढ़ेंगे उन्हें, या तो कल कंप्लीट कर लेंगे या आज ही एक दो लेक्चर, नहीं तो कल ही करेंगे, आज तो बहुत लेट हो गया है।